श्रिमत भागवतम, स्कन प्रथम, अध्याय आठ, स्लोक संक्या बारा तहे वार्थ मुनिश्रेष्ठ, पांडवः पंचसायकान, आत्मानो विमुखान दिप्तान, आलक्ष्या सस्टानु पादुदू तही, तब, एव, भी, अर्थ, एटवान, मुनिश्रेष्ठ, हे मुनियों में प्रमुक, पांडवः पांडु के पुत्र, पंचसायकान, आत्मान, स्वयम, अभिमुखान, की और दिप्तान, लपलपाटे, आलक्ष्या देखकर अश्रानी हथ्यार, उप्पादुदू, ग्रहन किया, अनुवात, जगद गुरु श्रील अप्रभुपाद महाराज द्वारा, जगद गुरु श्रील अप्रभुपाद की जाई, ये महान वीचार को मुनियों में अग्रणी स्वनक जी, उस दहक्ते एवं भ्रह्माष्ट को अपनी और आटे देखकर, पाचो पांड़ाओं ने अपने अपने पाचो हथ्यार संभाले, तातपरियों में जगद गुरु श्रील प्रहुपाद महाराज लिखते हैं, भ्रह्म सश्ट्र परमानु हथ्यारों से भी सुक्स्मों होता है, क्या लिखते हैं, भ्रह्म सश्ट्र परमानु हथ्यारों से भी सुक्स्मों होते हैं, अस्वर्था माने महाराज युदिस्टी के युदिस्टी आड़ी पांचो पांड़ाओं को तथा उत्तरा के गर्द में स्थीट उनके एक मात्र प्रोट्र को मानने के लिए अपना भ् मास्तर जो परमानु हथ्यार की अपेक्सा अधिक प्रभावसाली तता सुक्स्पतर होता है, परमानु बंबो की भाती अंधा नहीं था, जब परमानु बंबो की भाती अंधा नहीं था, जब परमानु बंब छोड़े जाते हैं, तो वे लक्ष तथा अन्यवस्टों में अ को हानी पहुचाते हैं ये बंग मुख्य रूप से नीडोसों को हानी पहुचाते है क्योंकि इन पर कोई नियंटर नहीं होता लेकिन भ्रह्मास्त ऐसा नहीं होता या लक्स को पहचानता है और नीडोस को छटी पोचानी पोचाय बीना आगे बढ़ता है तो महारानी कुंटी द्वारा प्रातना है तदा परिक्षित की रक्षा बहुत सुन्दर ये द्रस्तान डाता है हम कमसव चर्चा कर रहे हैं हमने कल चर्चा की कि किस तरह ड्रौनाचारे के पुट्र अस्वत्थामा ने ब् उनके वन्सच को नास करने के लिए लेकिन भगवान सबके रड़ाई में रहते हैं भगवान जानते हैं भगवान पांडों की रक्षा करना चाहते थे तो उनकी कैसे रक्षा करते हैं तो ये वर्णन इस अध्याई में आ रहा है तो देखा हमने कि कल भगवान का एक नाम है भक्त वच्सल ये बहुत उप्यूग नाम है भक्तों के रक्षक हम देखते हैं कि पांडव भी जब भी कितनी परेशा नहीं लेगी किसी के पास नहीं किसी भगवान के पास जाए गए तो यहाँ पे भी देखते हैं उट्टरा ने देखा उट्टरा ने देखा कि अर्जुन इतना सक्ति साली है भीम इतना सक्ति साली है युटिस्टी महारत सक्ति साली है फिवि उन पांचों पांडव के पास नहीं गई उट्टरा किसके पास गई भगवान कृष्ण के पास गई हमने देखा आगे प्राही प्राही उट्टरा ड्वेट पुर्णा जगत में मुझे मुट्ट्यू के पास से बचाने वाला आपक्या तीरिक अनिया कोई नहीं है तो यह सिखाते हैं वेडिक साहित यमें स्त्री ऐसा नहीं था कि स्त्री को निम्नमाना जाता था आज कल एक फैशन चल पड़ा है कि स्त्री को पड़ाओ ये करा ओ आगे करो लेकिन वो पहले उनको इसे संस्कार ढिए जाते थे घर में इसे संसकार ढिए जाते थे तो वो किसी के पास नहीं गई उनके ससूर अर्जुन महान धनुर्धर थे फिर ही उनके पास नहीं गई कहां गए भगवान के प्रास और कितनी सुन्दर प्रात्ना करती है उत्तरा कि हे देवा दिदेव ये ब्रह्मान के स्वामी आप सबसे महान योगी हो लेकिन आज कल पर्ड लिख के क्या करते है भगवान को इनिराकार मानते है भगवान है ही नहीं ये सब कठा क्या है माइठोलोजी मतलब कालपन एक दंट कठा है ऐसा मानते है तो ये बहुत हमारा दुरभाग क्या है कि हम भारत में जनम लेने के बाद भी हम ऐसा करते हैं हम ऐसा सोचते हैं लेकिन ये सब भागवत और भगवत गीता हमें यही सिख्षा देती है कि मारे क्रिष्टा राखे के राखे क्रिष्टा मारे के जिसको क्रिष्टा को बचाना इसको कोई नहीं मार सकता यहां हम देखते हैं कि पांडव को मांदने के लिए अंतिम वंसत को मांदने के लिए भ्रह्मास्त छोड़ यौ अमूग हो टाया वो किसी से इह नहीं हो टाया लेकिन भगवान की इच्छा से सब बज गए तो भगवान की हमें भी हमारे जीवन में भी कटी नाई आए नहीं आए हमें हमेशा भगवान की प्रेम में सीवा करनी चाहिए हमें भगवान से मांगना नहीं चाहिए ख्रिष्टी धर्म में प्रभुपार समझाते हैं कि ख्रिष्टी धर्म में क्या होता है ख्रिष्टी धर्म में संदे संदे जाते हैं और जो अपना पाफ होता है और बगवान को कहते हैं कि बगवान मुझे ब्रेट दीजे बगवान को पता है कि क्या करना है क्या नहीं करना है हम हमें क्या करना है खाली हमें उनके सरनागर होना है बगवान की खाली सरन में जाना है बगवान जानते है पिता जानते के पुट्र को क्या चाहिए पुट्र को कोई टेंशन है नहीं है पिता एक टेंस्टन है जारी हम टेंस्टन लेंगे तो भगवान नहीं लेंगे तוע पने आप करना चारण जो खरो गरिंजब भगवान को संपूर्णा सरनागत हो जाते है तो भगवान हमारा भाम वहान करते है योगक्षिमा वहामि अहं बदे बताते है कि मैं भक्तों का भार वहन करता हूँ तो हमें क्या करना है सिर्फ भक्ती करना है भक्ती मीज़ भगवान की प्रेम मैं सेवा एक मात्रा आचारी ऐसे है सीला प्रभुपाजी उन्होंने बताया कि भक्ती मतलब भाव नहीं भगवान की प्रेम मैं सेवा तो हम भगवान की सेवा करेंगे तो भगवान से आशक्ती होगी प्रेम होगा रुक्मनी के उडाहन में आता है कि भगवान को देखा नहीं था भगवान को लेकिन सुना था तो हमें यह भागवत सुननी चाहिए सुद्ध बख्तों के मुठ से तो हमसे भगवान से प्रेम होगा आशकल क्या होता है देखते हैं पसंद करते हैं लीवें लीवें सिंग में रहते हैं फिर प्रेम होता है और फिर डिवास हो जाता है ऐसा नहीं हम भगवान के बारे में सुनते हैं भगवान के बारे में भगवान की सीवा करते हैं तो हमें अ अभी जो परमानु हठ्यार का इस्तेमाल किया जाता है तो भ्रहमास तो उससे भी शुक्स्मन होता है हम देखते हैं कि सारे दुनिया सबसे उपर विज़ाई करने के लिए तत्पर रहते हैं अभी टालीबान ने आकरामन कर दिया और विजय प्लाप्ट कर ली पाकिस्तान एक अस्त्र बना रहा है चाइना बना रहा है रस्या बना रहा है अमेरिका बना रहा है भारत बना रहा है लेकिन यहां जो बात हो रही हो ब्रह्माश्ट्र ब्रह्माश्ट्र एक्टा सुक्ष्मा है कि जिसका लक्ष किया उसी को बोग नए समय और अभी तक उसकी प्रज्रापति उसका डूबभ रही है लेकिन इने erdétais नहीं होता है तो शास्त्र म बताते हैं कि तीन प्रकार का्फत्र होते हैं किसी कोई पता है ? तीन प्रकार के अस्त्र होते हैं, यह जानना चाहिए हमें, एक होता है स्थूल, एक होता है सुक्ष्मा और एक होते है डिवियम, तो सास्त्र में ऐसे बर्णन आता है स्थूल सस्त्र जो हम आक से देखते हैं, वान लिजे कि वो स्थूल सस्त्र इस दीवाल को भेट के नहीं आएगा हम देखते हैंब मा भरत के युग में एक बार्ण छोड़ता है दूसरा बार्ण छोड़ता है वो दिखता है एक दूसरे को वो स्थूल है स्थूल सर्था की limitation होती है limitation होती है कि उत्थी range में ही जाएगा उसको बक्तर पहन लेंगे तो उसका असर नहीं होगा पहने लेंगे उसका अवसान ने वह स्थूल है तो वह एक उसकी लिमिट एक लिमिट है तो यहां प्रभुपाज लिखे ब्रह्मास्त पर्मानुहत्या से भी सुक्स्मता पर्मानुहत्या की लिमिट इस नोटी कि वह जहां गिरेगा उसके कुछ डाइरे में वह विनास कर दे हैं वह सुक्स्म कैसे होते हैं कि किसी को दिखाई नहीं डिटे जिसको लक्ष किया गया उसी को बेड़ेगा यहां आप सब लोग बैठे हैं यदि किसी ने आपका लक्ष करके ब्रह्मास्त का छोड़ दिया यहां विष्णु बैठा है तो विष्णु को लक्ष किया है तो यहां बेटे-बेटे ही खताम हो जाएगा पता भी नहीं ते लिगा बाजुवाले को क्या हुआ उसको ब्रह्मास्तर ने बेट दिया तो वैसे ब्रह्मास्तर ने उसको उट्टरा के घर पे छोड़ा तो वो सुक्ष में होटा है जिसको लख्षक किया जाता उसी को मारेगा दूसरे को बाजुवाले को उसकी इजा नहीं होगी चाहिए इतनी घर्मी ब्रह्मास्तर की घर्मी बहुत सारी होती है लेकिन उसको लख्षक किसके उपर किया गड़ा परिक्सित के उपर तो वो परिक्सित को भी वेटने वाला थ इसलिए उत्तरा भागी-भागी भगवान के पास गई और दूसरे होते डिव्यास्त्रा सुक्ष्म को भी डिव्यास्त्रा बेट सकते हैं भगवान के जो आयूद है वो सब डिव्या है भगवान के पास सुदर्शन चक्रा है वो डिव्या है साधरन चक्रा नहीं है कभी कभी कोई प्रस्तर कर सकता है कि भगवान राम के पास अस्त्र है परसुराम के पास अस्त्र है भगवान कृष्टा के पास सुदार सच चक्रा है वो सारे अस्त्र सस्त्र देवी के पास भी है दुर्गा देवी के पास भी है ज़र यह आप दुर्गा का अस्त्र रूप द वो स्थूर और सुख्स्मा है। उनके पात जो अस्त्र है वो You Doeseau सुख्स्मा है। में लेकिन भगवान की स्था। वुन्स को क्द Sói J Vielleicht में एक व्यक्टी है। भगवान के जो अस्त्र है शुदर्षन चक्रा एक व्यक्टी है। आध्यात्मिक जगत में हर चीज का एक रूप होता है तो सुरसन चक्र भी एक व्यक्ति हैं हम स्रीमत भागवत हमको पढ़ेंगे तो उसमें वर्णन आता है हम भगवान का एक मैंने आगे बटा थे भगवान का एक नाम है वह भगवत्सल तो भगवान होते हो तो वो दुर्वासा मुनी जब उनका हाँ छोडने के लिए वो राजा का नाम क्या है अमरिश महाराज पर छोड़ दिया मतलब उसका गुस्से के उसने चुटिया से राक्षा सी उत्पन्न की और मानने के लिए छोड़ दिया तो यहाँ पर भगवान अपनी भग पत्सलता दिखा रहा है तो क्या हुआ जैसे ही इसको मानने के लिए चली गई दिर्वासा ने छोड़ा तो तो राजा तो वह ही कैं वही खळा रहाठा क्यूक्स designing के भगवान के हाथ में सब कुछ है मारे कृष्णा राखे के, राखे कृष्णा मारे के तो वो तो वहीं के वहीं खरे रहे लेकिन भगवान का सुदर्शन चक्रा भगवान से पासे चला गया अमरीश की रक्सा के लिए वो भाग रहा है उसको मार नहीं रहा है वो भाग रहा है उसके पीछे वो व्यक्ति है ना वो देख रहा है तो दुर्वा समुरी भागते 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 पूरे भ्रह्मान में गए और भगवान के विष्टू के पास भी गए तो विश्टू से बात कर रहा है दुर्वासा तो स्थूल होता तो वेट देता लेकिन वो उसको मारता नहीं है सुद्रस्ण उसके पीछे घूम रहा है को मार नहीं क्योंकि सुद्रस्ण शक्ति एक व्यक्ति है वो देख रहा है कि मेरे स्वामी के साथ बात कर रहा है कि वह डिविय अस्त्रा है दूसरास्त्र होटा दो वेद देता तो भगवान के जो आएुद्ह गें वह डिविय है यह यह अंटर है स्थूल सुक्स्मा और डिविय तो अधर माइस्त्र बेढ़ानु से सुक्स्मा風 कि यहां पर प्रवपाजी लिखते हैं पर्मानु वह स्थूल कई पर मार देंगे गोली चलते हें, हम हट जाएंगे, तो दूसरे को मुट्य हो जाएगे. लेकिन भ्arrhmá신े ऐसे नहीं। दिवयास्त अ उससे भी यह होते और सुक्ष्मा को बेठने के इसलिए दिव्यास्त्र कभी परास नहीं होते हैं इसलिए भगवान ने अपना सुदर्शन चक्रा चला दिया जब भ्रह्मास्त्रा अमोग होता है उसका उसका उसकी इस रक्सा नहीं होती है उसको बचा नहीं सकता है लेकिन दिव्यास्त्रा उसको परास कर सकते हैं इसलिए उट्टना के घर में भगवान ने सुदर्शन चक्रा परिक्सिक की रक्षा के लिए चलाया आगे आएगा सर्वसक्तिमन भगवान सीक्रिस्त यह देखकर उनके अनन्य भावो पर जो पूर्ण रूप से सर्णागठे महान संकत आने वाला है उनकी रक्षा के लिए टुरंटी अपना सुदर्शन चक्रा उठा लिया भगवान ने तुरंदी अपना सुदासन चक्र चला दिया तो डीवयास्तर है तो उसकी परिक्सिक्र की रक्षा हो गही तो यह समझना चाहिए स्थूल, सुक्स्मा और डीवया जितने भगवान के आयुड है वो डीवया होते है यिसीलिए देवी देवित्ताओं के जो अस्त्रा है, वह सुक्समों और स्थूल होसकते हैं, ओन्सकर लिकीन देवी आस्त्रा नहीं हो सकते हैं, इसलिए कभी-कभी book distribution में जाते हैं तो लोग कहते हैं कि हमें देवी उपासक हूं, कभी आपको भी प्रश्टा मनकरना पूछ सकते हैं भगवान, मतलग भगवान ने सौरी, लोग प्रस्टा पुछते हैं कि डेवी देवताओं के के बीचप्र वस्तों के उपास में चर्चा चलती ही कवर स्रेश्ठ है कि यह सब से हम्ता की डेवी भगवाण की आश्रीद sugar रहती है हम यह बागवतम में हम देखेंगी आगे जब घवान का जन्म होता है हमने जन्मSi इन दिविय भगवान के जन्म और कर्म डिविया है सामानी व्यक्ति नहीं है हमारा जो जन्म होता है तो मैं बटाना पड़ता है कि आपका जन्म इस अस्पताल में हुआ है आपके माटा पिता ये है आप रोटे थे आपने ये कर दिया था लेकिन भगवान का जन्म ऐसा नहीं है भगवान का जन्म डिविया है जन्मे कर्मे चमे डिवियम तो भगवान जन्म लेने के तुरन उनकी माता और पिटा को बता दे कि आप पिछले जन्मे ये थे तब में ये था हम अपने माता पिटा को बता सकते है कि हम पिछले जन्म में क्या थे नई लेकिन भगवान के जन्म और कर्म डिवे इसलिए भगवान बताते है कि आप पुष्णी घर बते तब मैं मेरा नाम ये था उसके बाद मैं वामन रूप में आया तो ये भगवान है तो भगवान जब अउतरिट होने वाले थे तब भगवान ने सारे डेवी देवटा को भी बुलाया और डेवी देवटा को भुलाया कि आप भी पुठवी लोग पर जाएए और ये वंस में यदू वंस में जन्म लीजे लिश्णि और यदू वंस में जनम दीजे तब भगवान बल्लाम का जब प्रागट यह होने वाला था तब भगवान ने दुर्गा देवी को भी बुलाया भगवान ने दुर्गा देवी को भूला है और दुर्गा देवी को भूला है और भगवान दुर्गा देवी को बोला कि आप बल्लाम संकर्षन को रुईनी के घर में ट्रांसफर करिये और मेरी सक्ती से आप कर पाएंगी भगवान उनको सक्ती देते है और भगवान उनको नाम भी देते है अलग-अलग जगा पर अलग-अलग नाम दिये भगवान ने कि तुम्हारा ये नाम होगा तुम इस नाम से जानी जाओगी बहुत सुन्दर वर्णन आता है स्रीमत भागवत अमें एक-एक वस्तु का वर्णन आता है कि भगवान के जो जो ये भगवान उनको नाम देते है कि तुम्हारा नाम चंदी का होगा तुम्हारा नाम रूप माया देवी होगा मंबा देवी में आप माया देवी के नाम से जाने जाओगे ये सब वर्णन आता है स्रीमत भागवत अमें बहुत रूप से बताया गया है कि भगवान के एक एक नाम एक एक रूप, एक एक गूर्ण का वर्णन आता है तो बताते हैं कि आप उनको सरकसन को ट्रांस्फर करिए रोहिनी के घर में तो भगवान उनको डिक्सा देते हैं उनको नाम देते हैं, हम भी दिक्सा हो, हमारी भी दिक्सा हो, हमें एक नाम मिलता है ना, तो यहाँ पे भी हम देखें कि जन्मस है, पूर्वा भगवान ने योग माई दुर्गा देवी का बुलाया, और डिक्सित करके कहते हैं कि आप विभिद्न नामों से, आप मेरे से आप यह कारिया कर पाएंगी और विभिद्न नामों से जानी जाएगी, तो संकर्सन बनलब दुर्गा देवी एक नाम है, बद्रकाली, विजिया, अभी विजिया डेस में आगे, विजिया, वैश्नवी, हम अच्छा, यहाँ पे वैश्नवी नाम है, तो हम सब वैश्नव देवी वैश्नवी निया, वैश्नवी है, उनका नाम वैश्नवी, हम वैश्नवी वैश्नवी करते रहते हैं, उनका नाम वैश्नवी है, कुमुडा, चंडिका, कृष्णा, माध्वी, कन्यका, माया, नारायानी, इसानी, शार्दा, अंभिका, यह सारे नाम से जानी वान ने उनको सान दिया वारा नसी में लिखते है प्रहुपात जी कि वारा नसी में दूर्गा नाम से जानी जाएगी अवंटी में बद्रकाली के नाम से जानी जाएगी उरिष्टा में विजिया के नाम से जानी जाएगी कुलहापूर में महालक्ष्पी के नाम से जानी जा आता है कि क्रिष्टस तु भगवान स्वयम। इसलिए हमें भगवान क्रिष्ट की सरन में जाना चाहिए और क्रिष्ट की सरन में जाने मात्रा से ही हमारी रक्सा होगी और भगवान भक्त वच्सल होने के कारण भगवान भक्तों की रक्सा करते हैं। और भक्ति करने के लिए कौन सी मुश्किल है, कोई मुश्किल नहीं है, किसे शरल बात है, कि चैतन्य महा प्रभु जो स्वय हम भगवान यह भक्त के रूप में आके हमें यह भक्ती सिखाएगी, कैसे भक्ति करनी चाहिए? भगवान स्वेम भक्त के रूप में आके सिखाते हैं क्योंकि भगवान भक्त वच्छल है और बहुत यह भक्ती करने के लिए हमें मैंने कहीं बार बोला है कि भक्तों के संग में हम भक्ती करते हैं यदि हमें भगवान के डर्शन हुए तो भी हमें भग्तों की संकी आवश्यक्ता परती है। ये सिमत भागवाट हमें बटाया गया है। देखे, देखे, मैं बच्चाता हूँ, भग्तों के संका महात्वक क्या है। भगवान के डर्शन के बाद भी हमें सुद्ध भग्टों की आवस्चक्ता पढ़ती है भगवत डाम जाने के लिए क्योंकि हम देखते हैं सिमत भाग और प्रचेटा प्रचेटा हुने संकर भगवान से दिक्षा लिए विष्टू के डर्शन हुए थे पीबी जब उनको गुष्टा आया तब नारट मुनी उनको नेखा कि पूरे प्रुठवी पे जार उग गये तो उसको गुष्टा आया और उससब जलाने लगे तो नारट से पास से उन्होंने सिख्षा लिए और फिर वो भगवत डांग गए ऐसे सिमत भागवत अमें देश दिया तब भगवत डांग गए पिटू महाराज बली महाराज बली महाराज को भगवान के दर्शन हुए फिर वामन देव के पास प्रलाट महाराज आये और उन्होंने सिक्सा दी तब वो प्रलाट महाराज भी भगवत डांग गए सिक्सा दी दुरू महाराज को मार दिया यक्षवन तब उनको ग्रोड आया तो स्वयम भूमन वाए और उनको ने भक्ति की सिख्षा दी और वो उसने भजन किया और भगवत दाम गए चैतन्य महाप्रभू स्वयम भगवान सिखाते हैं अपनी आचरीत्र से क्योंकि भक्त के रुप में आया तो उन्होंने ड्रू चरीत्र और प्रलाच चरीत्र सो और बाल सुना गडादर बंडित से इतने मारों भी सिखाते हैं कि भग्तों का संग कितना important है संगे सक्टी कलो यूगे इसलिए हमें भग्तों के संग में भक्ती करनी चाहिए इसलिए हम यहां सेंटर पे भग्तों को बुलाते हैं कि आइए लेकिन बड़ा दूर्भाग्या है कि हम नहीं आपाते हैं यहां सब फैसिलिटी उपलब्द है फिर भी बहुत डुरभा क्या है हमारा तो हमें सोवन किसे करना चाहिए भक्तों से सोवन करना चाहिए जब कोई सुनने वाला हो सुनने वाला है तो हमें सुनना चाहिए यह भक्तों का important है कि जब हमें किस से सुनना चाहिए, भक्तों से सुनना चाहिए, जब कोई सुनने वाला नहीं हो तो हमें सुनना चाहिए, मतलब कोई सुनने वाला नहीं है तो हमें लोगों को सुनना चाहिए, ये भगवाद संदेश, और ये डोनों नहीं है तो अपने जो सुना है, हमने जो स प्रभुपात की शिक्षाओं के अनुजूरूप तो हमें बहुत सुन्दा तीच से हम भक्ति कर पाएंगे और भक्ति नौधा प्रकार से की जाती है किसी भी एक में हम करेंगे तो हम पूर्णाटा प्राप्त कर सकते हैं सवनम कीटनम विश्नुस परनपाद सेवनम और चनम वन्नम दाश्य शाक्ष्य आत्मनिवेदनम तो हम देखते हैं सास्त्रा में कि स्लवन करके परिक्षित महाराज स्लवन करके भागवतम के मुख्य नायक स्लवन मात्रा से पूर्णाटा को प्राप्त की कीटन भगवान भगवान का कीटन करना जाए सुपदेव गोस्वामी की उडारन है कीटन करके हां स्मरन स्मरन किसने किया था प्राप्त महाराज विश्णु का स्मरन प्रलाद महाराज ने पादा सेवन भगवान के चलन कमल की सिवा किसने की भाग्या देवी लक्षमी जी ने पूजन अर्चविग्रा का पूजन पुजन पुठु महाराज प्रात्ना ए वंदनम प्रात्ना ए अकुर फिर दाश्य भाव में हम सब जानते हैं हनुमान जी फिर शक्य भाव में हम देख रहें अर्जुन और आत्मा समर्पन सब कुछ समर्पन कर दिया बली महाराज तो बली महाराज ने सब कुछ समर्पन कर दिया तो भगवान उनके द्वारपाल बन गए उनकी रक्षा के लिए सुटल लोग दे दिया तो हम भगवान से प्रेम से पत्रम पुस्पम फलं तो हम जो प्रेम से अर्पन करेंगे भगवान ले नहीं लेंगे उसका अधिक देंगे हम इसलिए हम जब भी भोग भी बनाते हैं तो हमें ये सोचना चाहिए कि ये मैं भगवान के लिए बना रहा हू या हम भोग बना रहे है और उसमें नमक जादा है या नमक नहीं है तो ये हमारी कॉंसेस नहीं है क्योंकि हमारा मन भगवान में नहीं है यह हमें समझना चाहिए हम कोई भी सिवा करे चाहे हम भोग बनाने की करे या माला बनाने की करे या कुछ भी करे तो यदि इसमें कुछ तुटी रहती है तो दोस्त भगवान का नहीं है हमारा है क्यों हमारी consensus नहीं थी हम कुछ और सोचते हैं हम आर्ति कर रहे हैं और हम पूर्ण रूफ से नहीं कर पा रहे हैं हम साथ रांग की गर चौदा रांग कर लेते हैं तो यह हमारी conscience नहीं है तो जो भोग बना रहे हैं कितना सुन्दर है तो भगवान की सेवा इतनी सुन्दर है इतनी मदूर है तो यहाँ पे यह जो वर्णन आया है कि उन्होंने अस्तर अस्तर छोड़े तो भगवान ने उनकी रक्षा करी तो हमें संपूर्ण भगवान के आस्राई में रहना चाहिए अभी हमारा वो लेवल नहीं है लेकिन जैसे जैसे हम भगवान के बारे में भगवान के सुद्ध भक्तों की सेवा करेंगे तब हम पूर्ण आटा को प्राप्ट करता हैं तो यह बहुत सुन्दर मेसेज है समय हो रहा है इसलिए याम विराम लेंगे किसी को कोई प्रस्त है तो पूछ सकते है है किसी को कोई प्रस्ता यस नियम तो हमें फॉलो करना ही करना है नहीं है हाँ ध्यान रखना चाहिए लेकिन गुरु महाराज क्रिष्टव बक्ति प्रबोटी में लिखना लिख रहे है कि हमारा ध्यान होना चाहिए कि रावन गिन्ने में हमारा स्परन नहीं होना चाहिए लेकिन हमारी यह हम कि हम किसकी सेवा कर रहे है वो हमें स्परन होना चाहिए रावन इतने important नहीं है लेकिन हम गल्टी कर रहे है तो हमें समझना चाहिए कि हमारा conscious ठीक नहीं है हमारा ध्यान नहीं है तब ही हम गल्टी कर रहे है नहीं तो हमारा गल्टी नहीं होगा ये भी हमें समझना चाहिए बगवान का सुदस्य चक्रा है वह भगवान का डिविय अस्टर है भगवान सब डिविय अस्टर चलाते हैं भगवान को सुख्म स्थूल की जरूत नहीं है इसलिए भगवान उस लीला से हमें बताना चाहते है कि अमरुट कैसा है अमरुट का प्रभाव दिखाना चाहते है इसलिए उसका गला कार्डिया तो गला जीवित रहा क्योंकि गलाय तक अमरुट गया था तो ये लीला से भगवान हमें बताना चाहते है कि ये क्या है अमरुट क्या है तो ये भगवान बताना चाहते है तो कल गुनानु अनन भी था तो सीला प्रभुपाद जी ने ये संस्ता भी हमारे लिए स्थापिट किये सीला प्रभुपाद एक ऐसे आचारिया है कि हमें इकठा करने के लिए जैसे जन्मास्त्रमी के बाद सीला प्रभुपाद जी का आविर्भाद होता है भगवान क्यों जन्म लेते हैं परित्रा नाय साधुनाम, विनासाय सदुस्क्रिटाम, धर्मसंस्तापनाथाय संभवाम, यूगे-यूगे तो परित्रा ने साधुनाम साधु पुरूसों की रक्षा के लिए भगवान आते है तो प्रभुपाद उसते टाटपरे में लिखते है कि भगवान को हर बार आने की जरूद नहीं है कभी-कभी उनके सुद्ध भक्तों को भी भेज़ देते हैं भगवान प्रभुपाध जी ऐसे सुद्ध भक्त थे तो प्रभुपाद ने भी यहां आयए और इसकोन की स्दापना इसे लिए की पवीत्रा आत्मा को बचाने के लिए प्रभुपाध जी ने इसकोन की स्दापना इग alarms और इसकौन मंदीर में जो यह उच्छो मनाये जाते हैं मंदीर है गुरुकुल है फार्म कमेंटी यह सारे यह जो भावसागर है मरुस्थल है उसमें एक बहुत बड़ा कुए के समान है इसकौन प्यूंकि बाहर हम जाएंगे तो सब जगा माया में फसे हैं लेकिन यहां इसक यह बनाया कि सब लोग आके अंदर भक्ति को प्राप्त कर सकते हैं इसलिए शिल्य प्रभपाजी ने इसकौन की स्थापना की और अर्श्विग्रह इतने सारे फ्रेस्टिवल दिये कि जिससे हमारी जो हमें खोया हुआ क्रिष्ट की चेटना है हुआ हम फुना जागित कर स इसलिए सील्य प्रभपाजी ने परिट्राणे साधु नाम साधु पुरुक्षि की रक्शा के लिए इसकौन की स्थापना की फिर क्या किया विनासायत दूसक्रिटाम जो आसुरी लोगों की आसुरी सब्यता को विनास करने के लिए उन्होंने इतने सारे घ्रन्थ लिखे और चैतनियों महाप्रव का जो मिशन था आसुरी संस्कूर्टी को दमन करने का हरी नाम के द्वारा हरी नाम के द्वारा उसका दमन किया चैतनियों महाप्रव का मिशन को आगे बढ़ाने के लिए प्रभवपार जी अपने सब्दों के द्वारा उसको बेट दिया, उसकी उसको खटम कर दिया, इस आसुरी सभ्यता को खटम कर दिया, सीला प्रभवपार जी के जो घ्रंट है, वो इतने डिविया है, कि बड़े-बड़े वैग्यानिकों को भी परास करते हैं, और भगवान क भाणो ना करते हैं उनके रड़ाई में आध भी हम प्रॉभपाएत के घ्रण्ट पड़ेंगे तो दिखेंगे कि उसके जो क्रण्ट को को अधर्मकी वाक्या है एक कि हमारे आशुरी सप्वग्यतउ सुनेंगे प्रभुपार के लेक्चर सुनेंगे तो हमा जो आशुरी प्रभुट्यों खटम हो जाएगा धर्म की स्थापना होगी क्रिश्टस्तु भगवान स्वयम ये एक सिर्फ सिला प्रभुपार जी ने स्थापिट किया क्लास में आज 4-5 लोग बैठे हैं यह पूरा होल भर जाए गए हम प्रचार जितना हम प्रचार करेंगे तो हम यह कारिया कर पाएंगे हरे क्रिष्ण श्रील प्रभुपाद की जाए ग्रंट राज स्रीमत भागवतम की जाए